हेलो पेरेंट्स, मैं नेहा त्रिपाठी एक बार फिर से आपके बच्चों के लिए बहुत ही इंटरेस्टिंग एक्टिविटी लेकर आई हूँ। ये आज की एक्टिविटी आई हैंड कोऑर्डिनेशन पर बेस्ड है। ये बच्चों के फोकस पे भी बहुत ही इम्प्रूवमेंट साबित करे होगी और इस ये बच्चों के लिए इंटरेस्टिंग तो है ही, बल्कि साथ ही साथ उनके आई हैंड कोऑर्डिनेशन को भी इम्प्रूव करेगी और बच्चों को बहुत इंटरेस्ट भी आएगा। इसके लिए हमें चाहिए एक शीट। आप उस पर पेरेंट्स इस तरीके की कोई भी पिक्चर बना के दे सकते हैं बच्चों को और उस पर आपको कुछ डॉट्स डालने हैं। और हमें चाहिए एक बिंदी का स्टिकर्स इस तरीके से। अब आपको बच्चों को कहना है कि वो यहाँ से एक एक करके बिंदी रिमूव करे और जो डॉट्स हैं उन पर उन्हें पेस्ट करे। इस तरीके से मैं आपको एक करके दिखा देती हूँ। इससे बच्चों का इंटरेस्ट तो बढ़ता ही है, साथ ही साथ उनको आई हैंड कोऑर्डिनेशन में भी बहुत ही इम्प्रूव होती है। इससे बच्चों का फोकस बनता है और बच्चे एक फोकस के साथ इस एक्टिविटी को करेंगे, जिससे उनको आगे इंटरेस्ट भी आएगा और एक्टिविटी करने के लिए। बच्चों को इस तरीके से हर डॉट पर बिंदीज पेस्ट करनी है, उनको यहाँ से रिमूव करना है, जिससे उनकी जो स्मॉल Fine Motor Skills है वो भी डेवलप होगी। जब वो बच्चे यहाँ से इम्प्रूव करेंगे, उनकी जो स्मॉल मसल्स है वो भी साथ में वर्क करेंगी। रिमूव करेंगे और पेस्ट करेंगे, तो हम यहाँ पर उनकी स्मॉल मसल्स को भी बिल्ड कर रहे हैं। तो ये थी सिंपल बिंदी पेस्टिंग एक्टिविटी। अब इसी के जैसी एक और एक्टिविटी देखते हैं जो कि बच्चों की कलर रिकॉग्निशन में भी हेल्प करेगी। मैंने यहाँ पर एक और एक्टिविटी बनाई है जिसमें मैंने कुछ सर्कल्स बनाए हैं और उनको डिफरेंट कलर से कलर कर दिया है। डिफरेंट कलर से फिल करने से अब हम बच्चों को बताएंगे कि उनको, अब मैंने यहाँ पर ली है डिफरेंट कलर की बिंदीज़। अब आपको उनको बोलना है कि उनको यहाँ से बिंदी रिमूव करनी है और उसको उसकी कलर की जो कलर वाला सर्कल है उसके ऊपर उसे पेस्ट करना है। जब बच्चा ऐसा, ऐसी एक्टिविटी करेगा तो उनको कलर को रिकॉग्नाइजेशन भी आ जाएगा और वो कलर्स अच्छे से मैच भी करने लगेंगे। उनको पता भी चल जाएगा कि कौन, उनको कलर सारे समझ आ जाएंगे। उनको पता चलेगा कि हमें कौन से कलर की बिंदी कौन से कलर के पास पेस्ट करनी है। जैसे कि ये है मेरे पास ऑरेंज कलर की बिंदी, मैं इसको रिमूव करूँगी और इसे ऑरेंज कलर वाले सर्कल के ऊपर पेस्ट कर दूँगी, लाइक this.
अब मैं ग्रीन कलर की बिंदी को रिमूव करूँगी और उसको आपको बोलना है कि वो बच्चा ग्रीन कलर के सर्कल के ऊपर ही उसे पेस्ट कर दे। इस एक्टिविटी से बच्चों को कलर रिकॉग्निशन में भी बहुत हेल्प मिलती है और बच्चे इजीली कलर को रिकॉग्नाइज करने लग जाते हैं। देखिए कितनी इंटरेस्टिंग एक्टिविटी है और ये सारा सामान आपके घर पर अवेलेबल है, तो लॉकडाउन में आपको परेशान होने की ज़रूरत भी नहीं है और आप बच्चों को इजी वे से कलर्स और उनका आई हैंड कोऑर्डिनेशन इम्प्रूव कर सकती हैं। अब देखिए, ये है मेरे पास ब्लू कलर की बिंदी। मैं इसको यहाँ से रिमूव करूँगी, जिससे बच्चों की छोटी स्मॉल मसल्स पे भी वर्क होगा और उन्हें ब्लू कलर के सर्कल पर ही इसे पेस्ट करना है, लाइक this. तो है ना बहुत इंटरेस्टिंग एक्टिविटी। तो मुझे उम्मीद है पेरेंट्स आप भी बच्चों को ये एक्टिविटी करवाएंगे और उसके बाद उनकी वीडियो बनाकर मेरे साथ व्हाट्सएप पे शेयर करें और वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। बाय बाय, मैं फिर आऊँगी एक इंटरेस्टिंग एक्टिविटी के साथ। Bye bye.